स्टडी आईक्यू आईएस अब तयारी हुई अफॉर्ड़बल और इस सपने के साथ भारत ने एक जिम्मेदारी भी ली थी वो जिम्मेदारी थी कि climate change से fight करने के लिए हम renewable energy पर काम करेंगे तो आज भारत अपने सपने के काफी करीब पहुँच चुका है तो आज की वीडियो में हम भारत के renewable energy sector के बारे में proper analysis करेंगे यह वीडियो ना सिफ आपके exam के point of view से important है बलकि यह आपकी general knowledge के लिए भी काफी interesting होने वाला है तो आएए शुरुआत करते हैं आज की वीडियो का नमस्कार दोस्तों मैं अब राची study IQ के platform पे आप सभी का बहर स्वागत करती हूँ अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगता है तो प्लीज इसको like कीजेगा comment section में अपना feedback जरूर दीजेगा और हाँ वीडियो को share करना तो बिलकुल मत भूलेगा क्योंकि मेरा मानना है कि sharing is scary तो हाली में देखिए Central Energy Authority की एक report आई है और उस report में उन्होंने ये बताया है कि 2027 तक भारत अपनी total installed power capacity के अंदर basically 57% renewable energy के mix को हासल कर लेगा और सब अतना ही नहीं 2030 तक हम अपनी total installed power capacity के अंदर 68% renewable energy का mix हासल कर लेगे और ये ना सर्फ इसलिए important है क्योंकि हमने ये कहा था कि हम हर घर बिजली ये उपलब्द कर आएंगे बलकि हमने national level पर ही नहीं international level पर भी climate change के लिए अपने कुछ commitment दिये थे जैसे Paris Agreement के तहट भारत ने ये कहा था कि 2030 तक हमारा जो basically energy mix होगा उसमें से 50% हम renewable energy sources से लेकर आएंगे और इसको भारत का nationally determined contribution कहा जाता है तो इस context को समझने के लिए एक basic introduction जानना ज़रूरी है कि आखे renewable energy sources होते क्या है और ये important क्यों है तो renewable energy sources जैसे कि आप सबको पता है कि आज दुनिया climate change से fight कर रही है और climate change होने का कारण है जो basically greenhouse gases का emission होता है और आपको ये भी पता है कि जादा तर दुनिया जो जो coal based thermal power होती है उस पर dependent ही और coal जो power plant होते हैं उससे carbon dioxide और जो greenhouse gases है उनका emission होता है जिसकी वज़े से प्रतवी गर्म होती है तो हमें इसे कम करना होगा और हमें उन energy sources पर switch करना होगा जो more climate friendly होते हैं और यहीं पर हमें help out करने के लिए आ जाते हैं renewable energy sources तो इनके दो मोटे तोर पर benefit है पहला benefit तो यह है कि renewable energy sources climate friendly होते हैं दूसरा important benefit है कि यह खतम नहीं होते या पर यह कह लीचे कि अपने आपको regenerate करते रहते हैं जैसे सूरज की रोशनी क्या वो कभी खतम होने वाली है बहुत लंबे टाइम तक तो नहीं तो solar energy एक ऐसा option है जो आपको basically एक लंबे टाइम तक available रहने वाला है और यह climate friendly भी है तो इस तरह के energy sources को ही हमने आपके पास renewable energy source उपलब्द है पहला है solar energy सूरिय से जो basically हमें heat मिलती है उसका हम यहां पर use करते हैं दूसरा है wind energy basically हम हवा की मदद से पावन चक्यों को चलाते हैं तीसरा यहां पर है hydropower यहां पर water की energy का हम use करते हैं चौता है biomass जहां पर जो plant है या फिर other organic matter है इसका हम use करते हैं और यह पाच्वा होता है जो energy security है वो इनकी वज़े से improve होती है जैसे आपको पता है कि यह आप petrol, diesel, coal पर अभी dependent हो तो गर geopolitical level पर कुछ भी change होता है for example अभी Russia Ukraine war हुआ तो coal को लेकर एक issue आया था Russia Ukraine war की वज़े से petrol और diesel के prices या more technically correct कहूं तो crude oil के prices में आपको काफी जादा variation देखनी को मिला था लेकिन जो यह nature है यह तो सब के लिए बराबर है हवा पानी सूरज की रोशनी यह तो सब को मिली हुई है तो इसलिए यह हमें more energy security देते हैं दूसरा इनका फाइदा है कि इनकी वज़े से jobs create होंगे जब नए technology आती है नए skilled workers हमें चाहिए होते हैं तो jobs create होती है और साथ यह sustainable है जैसे एक टाइम पर हो सकता है कि call के जितनी वे reserve है वो खतम हो जाए एक टाइम पर हो सकता है कि crude oil को हम completely exploit कर लें तो जो आने वाले generation है उनकी energy security के लिए यह जरूरी है यह हम sustainable energy sources को लेकर जादा काम करें तो this is the basic introduction about the renewable energy sources अब वापिस से report की तरफ आते हैं मैंने आपको बताया कि India जो है basically 2027 तक more than 50% renewable energy की एक installed power capacity को achieve कर लेगा why this is important देखिए अगर भारत की बात करें तो दो लेवल पर देखते हैं नेशनल लेवल पर भारत में जैसे जैसे population में आपको एक increment देखने को मिल रहा है हाली में एक report भी आई थी जिसमें यह बताया गया है कि कैसे भारत दुनिया का सबसे जादा जनसंख्या का देश जो है basically बन चुका है और बनने वाला है तो जितनी जादा जनसंख्या बढ़ जैसे per capita electricity consumption की अगर हम बात करें 2017-18 में जहां यह basically 1149 था वहें पर 21-22 में latest data बोलता है यह 1255 हो चका है यानि कि लगातार आपको देखे एक increment देखने को मिलता है basically per capita electricity consumption में यह तो नेशनल लेवल पर था कि electricity के demand बढ़ रही है इंटरनेशनल लेवल पर भी भारत ने Paris Agreement के तहट अपने कुछ commitment दी हुई है उन commitment को पूरा करने के लिए भी हमें renewable energy पर काम करना जुरूरी है आईए थोड़ा सा data हम आगे देखते हैं जैसे यहां पर बात होती है सबसे पहले Paris Agreement की तो दरसल Paris Agreement के तहट दुनिया के जो परिवर्तन हो रहा है उससे fight करने में हमें help करेंगे तो भारत ने भी दरसल इसके तहत कुछ commitments अपने दिये हैं और उद्दीशे यहां पर यह था कि जो दुनिया का तापमान रहेगा 21 शताबदी में वो दरसल जो pre-industrial level था उससे केवल 2 degrees Celsius increase हो यानि कि 2 degrees Celsius की limit के अंदर अं गया था अगर यह केवल 1.5 degrees Celsius तकी limit रह जाए तो जादा बहतर है सभी देशों है इसके तरफ बेसिकली काम कर रहे हैं और जितने भी commitment देशों की तरफ से इसके तहत दिये गए हैं उन्हीं को बोलते हैं nationally determined contribution अब देखो भारत ने 2022 में अपनी जो commitments team को update किया था इसमें से ए यानि कि हम बेसिकली जो carbon dioxide है उसके उत्सरजन को लेकर emission को लेकर neutral हो जाएंगे दूसरा भारत ने बोला था कि जो emission की intensity है उसको हम 2005 के लेवल से 45% कम कर देंगे 2030 तक important हमारे लिए आज यह है कि भारत ने यह कहा था जो भी हमारी cumulative electric power की installed capacity होगी उसका जो 50% हमें लेकर के नवी करने उर्जा sources से लेकर आएंगे तो इसी लिए important है कि हम renewable energy के targets को लेकर बहतर काम करें साथ में भारत ने कुछ carbon sink बनाने की बात भी गई थी forestation के द्वारा तो अब तक भारत के पास किस तरह का एक energy mix है इसकी बात करते हैं तो यहां पर देखिए अगर latest data की में बात करूं राइट मार्च 2022 तकी तो जितनी भी हमारे पास total installed power capacity थी उसमें सबसे ज्यादा यानि कि 51% जो हमें मिलता है वो अभी भी coal पर निर्भर है इसके बाद हमने काफी बहतर काम किया है 39% जो है हमें renewable energy sources से मिलता है इसके अलावा आप देखोगे तो कुछ gas से मिलता है nuclear भी है diesel और lignite भी है तो यानि कि 51% जो है हम coal पर depend है इसी को धीरे धीरे हमें क्या है कम करना है अब यह जो renewable energy sources है इन में कितना किस पर हम depend है इसकी बात कर लेते हैं तो यहां पर देखिए सबसे जादा basically हमारे पास आता है यहां पर solar से 34% इसके बाद जो large hydro basically हमारे पास projects है वहा and then इसके अलाव आप देखोगे तो biomass है और small hydropower projects है तो this is about the data यह तो पहले था राइट है इसके बाद अब basically growth की बात करते हैं कि हमने कितना बहतर काम किया है ठीक है percentage wise तो समझ में आगया कि एक total energy mix के इंदर किसका कितना contribution है हमने growth कितनी की है तो अगर आप basically देखोगे करीब 2002 से राइट है और करीब 2017 तक देखिए तो हमने काफी बहतरीन growth यहां पर की है राइट है इससे पहले भी slow growth दिखाई देती है बीच में हमने बहतर काम किया था लेकिन यह हमने बहुत शांदार काम जो है यहां पर करकर दिखाया है और basically इस दोरान जो है धिरे धिरे government का focus renewable energy sources के तरफ जादा होने लगा था राइट है और यहां पर फिर से हम देखेंगे थोड़ा सा जो इस टेगनेंट रहे है कोविड आया एं दिन उसके बाद अगेन एक growth यहां पर दिखाई देती है इसमें thermal, hydro, nuclear, renewable energy sources और भूतान से जो हम electricity import करते हैं उस सब का data mix करके दिया अब एक question आता है कि renewable energy sources में सबसे जादा हम अभी कहां से energy लेके आ रहे हैं solar से लेकिन actually solar energy के अगर हम tariffs के बात करें तो वो costly थे तो एक question आता है कि लोग महंगी बिजली की तरफ क्यों जाएंगे जबकि इंडिया के अंदर electricity का जो tariff होता है वो भी एक issue होता है तो एक data में आ आप देखेंगे तो ये काफी low हो गए है 2020-21 में केवल 1.99 था तो दरसल अब देखा जाए तो affordable electricity plus environment friendly electricity ये दो dual objective हमें achieve करने थे इन दोनों की तरफ जो है काम बहुत बहुत बहुतर तरीके से चल रहा है अब यहां पर देखे basically 2026-27 तक and then उसके बाद 31-32 तक क्या एक जो है growth क projection रहने वाला है भारत का उसकी बात करते हैं तो coal का देखे काफी रहेगा करीब सवा दो लाख जो है basically 26-27 तक हो जाएगा megawatts में बात कर रही हूँ gas में करीब basically 24,000 है nuclear की बात करें तो करीब 13,000 है gas का लगबग सिमिलर रहने वाला है 2031-32 तक nuclear में थोड़ा सा इंक्रिमेंट देखने को मिलेगा बट कोल पे yes दो लाख करीब 60,000 के लगबग में यह पहुंच जाएगा ठीक है अब बात करते हैं renewable energy को कितना मिलेगा तो यहां बेसिकली बढ़ जाएगा यहां पर बताया क्या है कि renewable energy के जन्स टॉल्ट कैपिसेट होगी 26-27 तक solar काफी जाद हो जाएगा करीब 55% रही थे इसके अलावा जो लाज हाइड्रो स्मॉल हाइड्रो बायोमस और विंड है यह भी होगा अच्छा solar energy पे इतना जादा फोकस क्य जो भी कंट्रीज है उन सब को एक सीम पीच पर लेकर आना है ताकि solar energy को लेकर काम हो सके solar energy को लेकर जो finance है उसकी जो है issues को भी solve किया जा सके तो national level पर international level पर हमारा जो more focus है वो solar energy पर है राइट है अब 31-32 की भी ग्रोथ देख लेते हैं तो आप देखते हो large hydro में करीब आपक को जो है एक तरीके से 52-62 हो जाएगा थोड़ा सा focus कीज़े देखे solar पर मैंने आपको बताया करीब 1,85,000 MW की capacity है आप 2026-27 तर अचीव कर लेंगे 31-32 तक देखिए 3,64,000 पहुंच जाएगा काफी बहतरी निस्पे काम होगा विंड पे भी देखिए 72 MW जो है बेसिकली बहतर हजार MW जो है 26-27 तक रहेगा और ये 1,21,000 के लगबग बहुंच जाएगा तो हजार 31-32 तक लेकिन रिपोर्ट में ये भी कहा गया है कि जितने भी हमने growth के data को यहाँ पे देखा है ये काफे ambitious target है क्योंकि इसके लिए बहुत जादा fund की जरुरत होगी और इसके लिए government को लगातार renewable energy sources को प्रोचाहन दीना होगा तो बात करते हैं उन major basically schemes की जो सरकार के द्वारा चलाए जारी है जिसमेंसे एक important है National Solar Mission 2010 में इसको launch किया गया था और तरह सरकार वो favorable एक ecosystem बनाने की बात कर रही है जिसकी वज़े से solar energy को यहाँ पर प्रोचाहन मिले दूसरा international solar alliance इसके मैंने बात की थी कि पूरे world को एक grid से connect कर दीने का यहाँ पर भारत का target है यहाँ पर भारत सरकार जो है one sun one world और one grid इसके concept को लेकर जो है काम कर रही है इसके अलावा दूसरा है प्रधान मंतरी किसान उर्जा सुरक्षा एवम उत्थान महाअभियान पीम कुसम योजना भी इसको बोलते हैं यहाँ पर करीब 3.5 million farmers को benefit मिलने की उमीद है और farmers के जो खेत हैं वहीं पर solar power plant stand alone को establish करने की तरफ सरकार काम कर रही है और उनके जो basically agriculture pump है उनको भी solarize करने की तरफ यहाँ पर काम हो रहा है इसके बात देखेंगे तो green energy corridors government बना रही है यानि कि जो renewable energy sources हैं वहाँ से electricity को transmit करके जहां पर consume हो रहा है वहाँ तक लेकर आना तो इक पुरा को पुरा infrastructure जो है इनको थोड़ा सा ध्यान रखेगा अब एक और सवाल उठता है कि target तो बड़े बड़े हैं इसके लिए fund भी चाहिए क्योंकि बिना पैसे के कोई भी काम नहीं होता है तो December 2022 में government ने इस चीज को पहचाना था और government की तरफ से यह announce किया गया था कि 500 gigawatt of renewable energy capacity को generate करने के लिए करीब हम 2.44 trillion का एक plan लेकर आए हैं जो आपके basically minister of power थे उनकी तरफ से पुरा का पुरा plan जो है unveil किया गया था कि कैसे हम इतना पैसा लगा कर एक जो target है उसको achieve करने की तरफ काम करेंगे तो yes काफी अच्छा काम हो रहा है और देखे 2030 तक हमें 50% renewable energy sources लेकर आने थे यह हमारा commitment था world के level पर लेकिन हमने क्या कहा कि हम 26-27 तक more than 50% achieve कर लेंगे और यहीं पर शुरुवात करती हुँ में जहां से वीडियो की मैंने की थी बात खतम अपनी कि इंडिया ना सेफ सपने देखता है बलकि उनको time से पहले achieve कर सकता है तो इंडिया की जो basically capability है उस पर अब सवाल ना करने के बजाए विश्वास किया जाए तो शायद बहतर है renewable energy के topic को प्लीज अच्छे से prepare कीजगा क्योंकि यह important है और आपकी exam में से question आप ही चुका है अगर आप इस PPT को basically चाहते हैं कि डाउनलोड कर पाएं तो मुझे टेलिक्राम चानल पर जो है join कर लीजेगा if you have any question regarding the video you can ask me there and यहां पर basically QR code दिया गया है इसको भी scan करके आप जो है यहां पर join कर सकते हैं में बहुत जल मेलूंगी again किसी important environmental issues के साथ या किसी बहतर जो है एक informative वीडियो के साथ तब तक के लिए आप सभी को मेरा नमश्कार thank you so much everyone जेहंत Study IQ IS अब दयारी हुई affordable